Hello everyone, welcome to tutorialspoint. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे एक प्रॉब्लम जो कि है chapter surface areas and volume से। तो आइए देखते हैं प्रॉब्लम क्या है। A container opened from the top and made up of a metal sheet is in the form of a frustum of a cone of height 16 centimeter with radii of its lower and upper ends as 8 centimeter and 20 centimeter respectively. Find the cost of the milk which can completely fill the container at the rate of 20 rupees per liter. Also find the cost of metal sheet used to make the container if it costs rupees 8 per 100 centimeter square. तो देखिए प्रॉब्लम में हमें क्या कह रहा है कि हमारे पास एक कंटेनर है, जैसा कि आपको फिगर दिख रहा है। तो ये कंटेनर एक फ्रस्टम की शेप में है, frustum ऑफ अ कोन की शेप में। नाउ हमें इसमें दो चीजें कैलकुलेट करना है। एक तो इसमें हम कितना अमाउंट का, मतलब कितने रुपए का मिल्क फिल कर सकते हैं कंप्लीटली, जब मिल्क का जो कॉस्ट है वो है twenty rupees per litre. And second हमें निकालना है कि कितना कॉस्ट होगा मेटल शीट जो जि, जिसको यूज करके यह कंटेनर बना है, उसका कितना कॉस्ट होगा अगर उस मेटल शीट का एक्चुअल कॉस्ट है रुपीज एट पर हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ठीक है, देखिए सबसे पहला पार्ट निकाल लेते हैं पहले मिल्क का कॉस्ट। तो मिल्क का कॉस्ट कैसे निकालेंगे हम? पहले हमें यह पता होना चाहिए कि इसमें मिल्क आ कितना सकता है, राइट? एंड मिल्क कितना आ सकता है ये कैसे निकलेगा कि इस कंटेनर का वॉल्यूम कितना है। तो बात आ गई वॉल्यूम पे। तो वॉल्यूम ऑफ फ्रस्टम क्या होता है? तो वॉल्यूम ऑफ फ्रस्टम का फॉर्मूला है हमारे पास one by three pi into H into R one square plus R two square plus R one into R two. तो ये फॉर्मूला है हमारे पास वॉल्यूम ऑफ फ्रस्टम, और कंटेनर फ्रस्टम की शेप में है, तो ऐसे हम वॉल्यूम निकालते हैं। क्योंकि सारी वैल्यूज हमारे पास हैं तो हम फॉर्मूला पुट करेंगे। तो वॉल्यूम ऑफ दिस कंटेनर हो जाएगा one one by three into three point one four into sixteen into twenty का square plus eight square plus twenty into eight. तो आप देखिए यहां पे ट्वेंटी का स्क्वायर हुआ फोर हंड्रेड, एट का स्क्वायर हुआ sixty four and twenty into eight हुआ वन सिक्सटी। नाउ जब आप three point one four into sixteen करेंगे तो वैल्यू आएगा five zero point two four something, and उसको थ्री से डिवाइड करेंगे तो वैल्यू आएगा sixteen point seven four six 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 repetition में है, तो हम इसको राउंड ऑफ करके वैल्यू ले लेते हैं sixteen point seven five. Okay, and इन सब वैल्यूज को आप ऐड करेंगे तो वैल्यू होगा सिक्स ट्वेंटी फोर। तो इन दोनों वैल्यूज को आप मल्टीप्लाई करेंगे आपस में तो अल्टीमेट वैल्यू आएगा one zero four five two centimetre cube. But हमारे पास जो मिल्क है वो है लीटर्स में, मतलब उसका जो कॉस्ट दिया है हमको पर लीटर के हिसाब से दिया है, एंड हमारे पास जो वॉल्यूम आया है वो है सेंटीमीटर क्यूब में, तो हम इस सेंटीमीटर क्यूब को लीटर्स में कन्वर्ट करते हैं। तो हमें पता है कि वन सेंटीमीटर क्यूब का वैल्यू होता है इन लीटर्स वन बाय थाउजेंड। तो वन सेंटीमीटर क्यूब अगर वन बाय थाउजेंड लीटर है तो one zero four five two centimetre cube कितने लीटर होगा? ऑब्वियसली हम इस अमाउंट को थाउजेंड से डिवाइड करेंगे एंड हमारे पास आंसर आएगा ten point four five two litres. तो ये एक्चुअल वॉल्यूम है हमारे इस कंटेनर का, इतना ही हम इसमें मिल्क फिल कर सकते हैं। तो कॉस्ट ऑफ मिल्क निकालना है, सिंपल है। देखिए एक लीटर का जो हमारे पास कॉस्ट है वो है रुपीज ट्वेंटी, तो ten point four five two litre का क्या होगा, हम सिंपली ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो आप देखेंगे हमारा वैल्यू आया two zero nine point zero four. तो आप देखिए जीरो फोर को हम राउंड ऑफ कर देते हैं, उसको नेग्लेक्ट कर देते हैं, तो अप्रोक्सीमेटली हमारा वैल्यू आया रुपीज टू जीरो नाइन। तो ये हमारे पास होगा cost of milk. Okay, now for the second part. Second part में हमें निकालना है जितना भी मेटल शीट इसमें यूज हुआ है उसका कॉस्ट। तो देखिए मेटल शीट का कॉस्ट कैसे निकालेंगे, तो हमें पता होना चाहिए इसका एरिया। इस पूरे कंटेनर का हमें एरिया पता होगा तो उतना ही हम गेस करेंगे कि मेटल शीट लगा है एंड उसका कॉस्ट निकाल लेंगे। तो एरिया ऑफ दिस कंटेनर क्या होगा, एक तो एरिया ऑफ फ्रस्टम, जो बेसिक फ्रस्टम हमारा साइड से शेप है उसका एरिया प्लस, क्योंकि बेस हमारा ओपन नहीं है, बेस हमारा क्लोज है, तो वो जो बेस पार्ट है उसका एरिया भी ऐड होगा, तो area of bottom circle. Obviously वो एक सर्कुलर शेप है, क्योंकि आप देखेंगे क्रॉस सेक्शनल से तो एक सर्कुलर शेप है, तो area of this base circle. तो एरिया ऑफ फ्रस्टम क्या होता है, pi into R one plus R two into L, and L क्या है यहाँ पे, slant height, right, plus area of base pi into R two square, क्योंकि बेस पार्ट को हमने जो रेडियस है are to लिया है, तो pi into R two square. तो देखिए हमारे पास यहाँ सब वैल्यूज हमें पता है एल को छोड़ के, तो एल यानी कि स्लांट हाइट हम निकाल सकते हैं। कैसे, क्योंकि स्लांट हाइट का फॉर्मूला होता है under root H square plus R one minus R two का होल स्क्वायर। ये तीनों वैल्यू हमें पता है, एच हमारा सिक्सटीन है तो sixteen square plus R one यानी ट्वेंटी माइनस are to यानी एट का होल स्क्वायर।
तो 16 स्क्वायर होता है 256 एंड 20 माइनस 8 हुआ 12, 12 का स्क्वायर होता है 144। इन दोनों को ऐड कीजिए तो अंडर रूट 400 एंड अंडर रूट 400 होता है 20 सेंटीमीटर के इक्वल। तो अल्टीमेटली एल का जो मतलब स्लांट हाइट का वैल्यू आया वो है 20 सेंटीमीटर। तो अब हमें सारी वैल्यूज पता है, तो सारी वैल्यू फॉर्मूला में रखते हैं and area of this container होगा 3.14 into 20 plus 8 into 20 plus 3.14 into 8 का स्क्वायर। तो आप देखिए, आप यहाँ पे 20 प्लस 8 करेंगे 28 एंड 8 का स्क्वायर हम ओपन करेंगे 64। नाउ इन तीनों वैल्यूज को आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा seven one seven five eight point four plus इनको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा 200.96 सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि एरिया की बात कर रहे हैं। इनको आप ऐड कीजिए तो हमारे पास टोटल वैल्यू आया 1959.36 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये इस पूरे कंटेनर का एरिया है, इतना ही हमारा मेटल शीट इसमें यूज हुआ है। Now for the cost part. अब देखिए हमें कॉस्ट दिया था पर 100 सेंटीमीटर स्क्वायर के हिसाब से, तो cost of making 100 centimetre square sheet क्या था, rupees 8। Now cost of making 1 centimetre square sheet क्या होगा, एट बाय हंड्रेड, ऑब्वियस है। नाउ हमें निकालना था इतनी मेटल शीट का कॉस्ट, तो हम क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे एट बाय हंड्रेड से। तो आपने एट बाय हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया एंड आपके पास आंसर आया रुपीज 156.75। तो इतने रुपीज का हमारे पास मेटल शीट यूज हुआ है इस कंटेनर को बनाने में। एंड यही दोनों पार्ट हमें निकालना था, cost of milk and cost of metal sheet, and यही दोनों पार्ट हमने निकाला है। Okay guys, thank you.
tutorialspoint.com. Simply easy learning.